नमस्कार विद्यार्धी मित्रों क्याम छो बदा मज़ा मचोने अगावना तासमा अपने सल्तनत काल दर्मियान जे सासको थाई गया ए सासको अने तेमनी सासन व्यवस्ता तेमाज मोगल सासको अने एमनी सासन व्यवस्ता विशेनों अपने अभ्यास करे होतो आजी आपने मध्याविक कार दर्मियान जे पन भारत मा स्तापत्यो निर्मान थाया छे इनना विशेस माहेती मेड़वानी छे भारत नो सांस्कृतिक वार्षो ए अजोड छे भारत विश्वम पोता ना सांस्कृतिक वार्षा ना लिदे तेनु अजोड सान व्यवस्ता व्यवस्ता विशे यि शमयदर्मियान जुदा-जुदा सासको ये जुदा-जुदा स्तलोव उपर जुदा-जुदा माध्यमो द्वारा अने पोतानी आगवी कला द्वारा जुदा-जुदा स्तापत्य weld कारें देन मान करें तो बालमीत्रो ए बारत नों सांस्कुरूतिक वार्षो अतो ए भारत ते ए सांस्कुरूतिक वार्षा आए भारतने घौरव अपावी छे। स्तापत्यों मा जे स्तूपों छे ए भग्वान बुद्ना देहावसेसोने एक पात्रम म मुकी तिना पर अर्ध गोळाकार इमारतो जे बनाम आवे छे जिने स्तूप तरीके ओडखवामा आवे छे मध्ययुगिन स्तापत्यों मा अनुमोरिय युगदर्मियान गांदार अने मथुरा सैली मा स्तूपो निर्मान थेला छे मद्य युगिन स्तापत्यों मा गुप्त युग दर्मियान राजमहिलो, स्तुपो, स्तम्भो, विहारो, भवनो तथा मंदिरोनु निर्मान थैलू छी मद्य युगिन स्तापत्यों मा पाल, प्रतिहार, राष्टकूट, राजपूत, सासन, दिल्ली, सल्तनत, तथा मुगल साम्राज्य द्वारा बांध्वामा आवेल वाव, तड़ाव, मंदिर, मज्जीत, भगेरे अपने चित्रमा जोय सकिये छिए। आम विद्यर्थी मित्रों भारतना विवीद प्रांतों भार्शामों मलेल स्तापत्यों टकावी राखी छे अने उजागर करी छे। बार्णमीत्रों तमें क्यारेक कोई मंदिर निर्मान कारिया थत्तू होए तिया तमें जोवी होशे कोई कारिगर कोतर्णी करतो होए छे। आणिए जे कला चे, ईस सिल्प कला और जे मंदिर निर्मान थाए छे अठ्वातो स्तापत्य निर्मान थाई छे इस श्तापत्य वी का आपने वीक्येस जानिये। श्तापत्य वन्दिना मनम जाकता बावुने छीनी, हैतोडी भड़े पासान लाकडा, धातु पर जे कंडारवानी जे खला छे, जेने सिल्प कला दरेके उडखवामा आवे छे स्थापत्य, मकानो, नगरो, कुवाओ, किल्लाओ, मिनाराओ, मंदिरो, मज्जिद, मकबराओ, वाओ, वगेरे जे स्थापत्या छे स्थापत्यनों सरर अर्थ बांधकां इवो थाये छे स्थापत्या माटे सिल्प सास्तर सब्ध पन वपराये छे जेने, आपने संस्क्रूत में वास्तु बन कही जी है स्थापत्ये कलामो, निपून व्यक्तिने स्थापती कहेवाये छे आम बाढमित्रो भारत मों इस्वीशन 700 थी इस्वीशन 1200 ना समय गाला दर्मियान राजपुट सासकोई जुद्या जुद्या स्तापत्यों निर्मान खरिया चे तो बाढमित्रो आपणे भारत ना काल्पनिक प्रवास मा जवानू छे औने एस्वीशन गाला दर्मियान जे जे स्तापत्यों निर्मान थाया चे इना विसी आपणे महिती मेडविये राजपुट युगीन ज्तापत्यों मान निर्मान जे शैली खती ते नागर शैली जे चीत्रम आपणे जोई सकिये छे उत्तर बारतम आ नागर सैली खुब प्रचलित थाई जेम खजूराहोना मंदीर, लिंग राजनु मंदीर, गोपना मंदीर, वगेरे मंदीरोंनो समावेस्थाई छे दिल्ली सल्तनतना समय गालाम इस्लामिक सैली साते संक्लायल नवीज स्तापत्य सैली जोवा मले छे जेम सरु आत्म आरब सैली प्रमुखती आ स्तापत्यों मंदीर, मक्बरा अने रोजा एम त्रण स्तापत्यों मुख्य छे दिल्ली स्तापत्यों मा जामा मजजीद, कुतुब मिनार, होजे खास, अलाई दरवाजा नामनो प्रवेस्थद्वार अने सिरी नामनो किल्लो वगेरे मुख्य छे फिरोज तुग लके बनावेली मजजीदों अने नहरो विशिष्ट छे गुजरात, बंगाल अने मालवाम आ समय दर्म्यान पन अनेक स्तापत्यों तैयार थाया था जे माँ आपने जोईये, अमदावाद मा बद्रनो किल्लो अने जामा मजजीद ए मुख्य छे ते समय दर्म्यान बंगालनी सोना मजजीद जे आपने चित्रमा जोई सक्किये छे, ए निर्मान थाये थाये आ समय मा हिंदू स्तापत्यों मा महारान कुम्बाय बनावेल कुम्बलगड नो दूर्ग एलेके कुम्बलगड नो किल्लो अने चित्तोड नो किर्तिस्तम जेने आपने विजय स्तम तरिके पन उडखिये चिये जे अगत्याना हाता दक्सिन मा कर्णाटक मा होसलेस्वर नो मंदीर जे आपने चित्र मा जोई रहा छी जे वेसर सैली के कर्णाटक सैली मा तैयार थायू हतु बालमीत्रो तमे मोडेरानु सुरिय मंदीर ना प्रवासे गहेला छो ए मोडेरानु सुरिय मंदीर जीवू दक्सिन मा पन एक सुरिय मंदीर आवेलू छे जे जोवा जीवू छे जे तेनी विशिष्ट तारना लिदे खुब प्रचलित छे जे कोणाकनू सुरिय मंदीर जे ओडिसा राज्यना पूरी नगरम आवेलू छे जे नू निर्मान तेर्मी सदीमा गंगवंस्तना राजा नर्ची वर्मन प्रथमना समयमा तैयार थायेलू ॉहामंदीर नौहाकार रथ जेवू छे एल्ले आ रथ मंदीर साथ अश्वह वडे खेचा ता सुरिय मंदीर रथ जेवू झाल झाल उत्तर बारत ना जे मंदीर होता तेनी रचना उन्चा गोल सिखरो अने स्थम्प विनाना मंडप यलेके नागर सैली आकान ना आता जेरे दक्सिन बारत ना जे मंदीरो छे ए उन्चा अनी वाला सिखरो थी तैयार थेला जे जे द्रवीड सैली तरीके उलखाय छे तो आपने आजे दक्सिन भारत ना जे मंदीरो छे इना विश्य आपने जानी ये। मंदीर मां घर्भ ग्रु जे मुख्यत्वे एक नानो अनि अंधकार युक्त ओरोडो छे। जे मां मंदीर नी प्रतिमाने स्थापीत करवा मां हवे छे। गुजरात मां छेने आपणे गभारो थरीके पन उलकिये छे। आउप्रांत मंदीर मां अंतराल, मंडप, स्रोंगार चोकी के मुख मंडप होई छे। अने मंदीर ने प्रदक्षिना पत्पन होई छे। आँ समय गाळा मॐ केटलाक महत्व पून मंदीरो तयार थेला जे मां पल्लव काली रत थाकार ना रत मंदीरो, औने तांजोर ना राज-राजयेसत्वर मंदीर समाविस्थाई छे। अने आ मुगल सासकोई जे स्तापत्यों निर्मान करेला छे तेना विश्याजे आपने जानिये। हुमायुनो मकबर जे मुगल स्तापत्य कलानो विशेस नम्मुनो आ मकबर आमा अपनने देखाया छे। अकबर है आगरानो किल्लो औने फत्यपूर सिक्रीनो किल्लो बंधावे हतो। अने बुलन दर्वाजा नामनो जे प्रवेश्द्वार जामा मजजीदनो दक्सिननो प्रवेश्द्वार छे। जे बारतनों सवति उन्चो गुम्मटवाळो दर्वाजो छे। सेर्षानो ससारामनो मकबर आ समयनो अगत्यनो स्थापत्या छे। जे चित्रम आपने सेर्षा सुरी अने इमनो मकबर जोई सक्किया छे। मुगल सासकोई बाग बकीचानी एक नवी परंपरा सरू करेली। जे मां आपने कस्मिननो निसात बाग चित्रम जोई रया छे। त्यारबाद लाहोर नो सालीमार बाग आपने चित्रम देखी रया छे। आगरानो आराम बाग जे आपनने चित्रम जोवा मडे छे। मुगल स्थापत्य कलानू सर्वोच्छ सिखर साजाय बंधावेल। जे आगरानो ताज मेहल छे। आ मकबरो संपून सफेद हारस पहान मती बंधावेल छे। जे अदपूत नक्सी काम, भव्य बांध काम औने उत्रुष कला कारी गरीना कारी विश्वनी साथ अजाइबियो मां स्तान दरावतो आ मकबरो छे। उत्तर प्रदेशना आगराम यमुना नदीना किनारे आवेल आ ताज मेहलनु निर्मान कारिय मुगल बात्सा साज जाहाए पोतानी बेगम मुम्ताज महलनी याद्म करावी हतु। आ ताज मेहल भारतना स्तापत्य कलाना वार्साने घौरव अपावे छे। अने देश्विदेशना प्रवाशियो माटे आकर्शननु केंद्र बनी रहयो छे। आव प्रांत दिल्ली स्तित लाल किल्लानु निर्मान साज हाए करावी हतु। लाल पत्थोरोती तैयल आ इमारत राजवी कुटुमना निवास्तान माटे तैयार थैली। आ लाल किल्लाम दिवान एक खास औने रंग महेल जेवी मनोहर इमारतो तैयार थैली हती। तेनी सजावटम सोनु, चांदी औने किम्ती पत्थरोनो अद्बुत समन्वाई थैयो छे। आज किल्लाम साहज हाए कलात्मक मयूरासन पन बनाविव हतु। आ समय सिक्स संप्रादाईना स्रेष्टतम स्तापत्य लेके सुवर्ण मंदिन निर्मान थैलू, जे पंजाबना अम्रुद्शर सहर मा आविलू छे। भाडमीत्रो, आ स्तापत्यों द्वारा कलाकारोनी जे कलाज सक्ति नों आपनने परिचे थाई छे। आ कलाकारों नी जे कला सक्ती छे, तेमनी आर्थिक बाब बतों ने तो पोशेशे, पन साथे साथे आजे स्तापत्यों छे ए दर्षनिय प्रवासना धाम तरीके, औने एक आकरसननू केंद्र तरीके तैयार थाहिला छे, आपन ने पन आवा स्तापत्यों जोवा गमे छे. अर्मीत्रों, आजे आपने भारत ना जे स्तापत्यों विशे अभ्यास करें, हवे पच्छी आपने गुजरात ना स्तापत्यों विशे अभ्यास करी सूँ, तो आवसोने मारी साथे गुजरात ना स्तापत्यों जोवा, तो चलो, आपने पच्छी मली सूँ, आप बार. नमस्ते बच्चों, हूम लर्निंग में आपका स्वागत है आज हम हिंदी विश्य में इकाई छे पड़ेंगे टॉक्टर विक्रम साराभे बच्चों आप जानते हैं विज्ञान हमारे लिए एक वर्दान है वज्यानिकों की नई नई खोज और आविश्कारों से ही हम अपना जीवन बहतर से ज्यादा बहतर बनाते हैं आज हम एक ऐसे व्यक्तित्व के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने भारती अवकास के प्रत्ते कारिक्रम में जनक की उपाधी प्राप्त की है जी हाँ डॉक्टर विक्रम सारा भाई जिन्होंने अपना पूरा जीवन भारत को सम्मान नियव और घर्वसे भराप बनाने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया डॉक्टर विक्रम सारा भाई को बचपन से ही विज्यान से बहुत लगाव था और उनकी इसी लगाव ने एक दिन ऐसा रूप लिया कि वह भारत के बड़े वईग्यानिक बने। तो आईए बच्चों हम सब साथ मिलकर डॉक्टर विक्रम सारा भाई को जाने और उन्हे समझे। अपने कर्मों से सच साबित कर डाली। क्या आप जानते हैं वे कौन थे? वे थे हमारे महान वैज्यानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई। डाक्टर विक्रम सारा भाई का जन्म 12 अगस्त सन 1912 को एहमदाबाग्द हुआ था। उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपत परिवार था। पिता का नाम अंबालाल तथा माता का नाम सरला देवी था। विक्रम सारा भाई आठ भाई बहन थे। बाल्यकाल से प्रतिभावान विक्रम सारा भाई के बच्पन का ये प्रसंग उनके सफलता हांसिल करने के बुलंद इरादे को दर्शाता है। जब वह पांच्छे साल के थे, तो अपने परिवार के साथ शिमला गए। शिमला में उनके पिताश्री अंबालाल के नाम धेरो चिठियां आती थी। या देखकर बालक विक्रम के मन में भी इच्छा होई कि उनके नाम भी खूब सारे पत्र आएं। इसलिए कई लिफाफों पर अप काम के पीछे के उद्देश्य को जानने की इच्छा होई। असलियत मालूम होने पर उन्हें हसी आई। लेकिन सफलता पाने की इच्छा जानकर अच्छा भी लगा। जब वह आठ साल के थे, तो साइकल पर विभिन कलाबाजियां करते और लोगों को अचंबित कर देते। उन्हें सासिक कारणा में प्रिय थे। गणित तथा भौती की किप्रती उनकी गहरी दिल्चस्पी थी। उन्होंने मैट्रिक की परिक्षा सन 1934 में पास की। सन 1934 से 37 में गुजरात कॉलेज एहमदाबाद से इंटर की पढ़ाई की। सन 1937 में इंग्लैंड चले गए। सन 1940 में केंब्रिज से गणित्व भौती की में BSE की परिक्षा में सफलता प्राप्त की। तद पश्चात द्वितिय विश्वयुद्ध के शुरू होते ही विक्रम जाराभाई भारत लोटाए। भारत में उन्होंने सर सीवी रामन तठा डाक्टर हूमी भाबा का सानिध्य मिला। वहां रास्ट्रिय स्वतंतृता आंदोलन से बड़े प्रभावित हुए। सन 1942 में वह म्रुणालीनी स्वामिनाथन के साथ विवास सुत्र में बंधे। उन्होंने अंतरिक्ष की गहराईयों से आने वाले रहस्यमाई कौस्पिक किरणों पर अनुसंधान करके प्रायोगिक हल निकालने का अश्रे डाक्टर विक्रम सारा भाई को प्राप्त है। यहां उन्ही का सुझाओ था कि कौस्पिक किरणों पर प्रयोग के लिए हिमालय की उंची चोटियां सर्वाधिक उपयुक्त व अनुकूल होगी। इसलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग म वैग्नानिक उपकरणों से लैस एक प्रयोग शाला स्तापित की। डाक्टर विक्रम सारा भाई के नीजी प्रयासों से सन 1947 में भौतिक अनुसंधान प्रयोग शाला एहमदाबाद में स्तापित हुई जिससे वह आजन्म संबंध रहे। साथ ही उन्होंने देश में वस्त् अकनी की समस्याओं के हल निकालने के उपदेश से एहमदाबाद में ही टेक्स्टाइल इंडस्ट्री रिसर्च एसोशेशन की आधार शिला रखी। भौतिक अनुसंधान प्रयोग शाला, डाक्टर विक्रम सारा भाई परमाणु शक्ति, अंत्रिक्ष वी की रण, सूर्य, ग्रेह, तारा, प्लाज मभौतिकी और खगोल पर वह कार्य करते रहे। सन 1961 में वे परमाणु उर्जा आयोक के सदस्य बनाए गए। डाक्टर भाभा की मृत्यू के पश्चात परमाणु उर्जा संस्तानों का भार युवा वैज्ञानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई के क अथक परिश्रम का ही परिणाम है कि भारत में दूर संचार, दूर दर्शन व मौसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित अनेक उपग्रह अंतरिक्ष में सफलता पुर्वक कार्य कर रहे हैं। डाक्टर विक्रम सारा भाई ने अपना संपूर्ण जीवन भारत तथा विज में उन्हें डाक्टर शांती स्वरुभटनागर पुरसकार सन 1966 में पद्मभूशन तथा सन 1972 में मरणोत तर पद्मविभूशन जैसे अलंकरणों से नवाज आ गया। निशस्त्रीकरण से संबंधि कई महत्वपूर्ण आंतराश्रिय संस्ताओं में भी भारत के प्रतिनी रहे। डाक्टर विक्रम सारा भाई सन 1966 में इंटरनेशनल काउंसिल आफ साइन्टिफिक युनियन के सदस्य रहे। सन 1966 में सयुक्तराश्र संग में युनेसको के विज्ञान विभाक के अध्यक्ष बने। उन्हें इंडियन जियोलोजिकल युनियन का प्रमुख बनाया ग सन 1971 में सयुक्तराश्र संग परिशत के उपाध्यक्ष वबाद में विज्ञान विभाक के अध्यक्ष बनाये गए। वह केवल उच्चकोटी के वैज्ञानिक ही नहीं थे। बलकि व्यस्तताओं के बावजूद कला, शिक्षा व समाज के लिए परियाप्त समय निकाल देत थे। उनके ही प्रयासों से एहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र एवं नहरो विकास संस्तान की स्थापना हुई। यहां वह जन सामान्य की विज्ञान के प्रती रूची जागरित करने के लिए कार्य करते रहे। वह 21 दिसंबर सन 1971 की काली तारीक थी। डाक्टर व विक्रम सारा भाई को थ्रिविंद्रम के लांचिंग स्टेशन थुम्बा में कार्य निरिक्षक के लिए भेजा गया था। वहां एक होटल में ठैरे हुए थे। यही रिदय की गती रुकने से उनकी मृत्य हो गई। उनके निधन से विज्ञान में नीत नए आयामों को ज अच्छे से पढ़ा और समझा होगा और उनको जाना भी होगा। बच्चों आपको पता है कि डॉक्टर विक्रम सारा भाई को इसरों का पिता क्यों कहा जाता है क्योंकि उन्होंने भारत सरकार को यह आश्वासन दिलाया था कि भारत में यदि अवकास सेंटर हो तो इससे भारत के अवकास क्षेत्र में बहुत ही प्रगती होगी और भारत की आने वाली पीडी अवकास के क्षेत्र में कोई भी जानकारी आसानी से पा सकेगी। इनके इसे विचारों से प्रभावित होकर भारत में एक अवकास सेंटर खोलने की मंजूरी दे दी। तो इसलिए इस के पिता माने जाते हैं तो बच्चो डॉक्टर विक्रम सारा भाई बच्पन से ही बहुत ही प्रतिभावान व्यक्ति थे तो आईए अब हम इस इकाई के कठिन शब्द भी देखते हैं कठिन शब्द इकाई में एक शब्द है इरादा यानि विचार संकल्प हमारे मन में कोई भी इरादा हो कोई भी विचार हो जदी हम बात करें कि रमणलाल के बहुत ही नेक इरादे थे बहुत भला इंसान था उसका इरादा नेक था अगर हमें ऐसे बात करनी है तो हम यह वाक्य प्रयोग करेगे तो इरादा उसका अर्थ है विचार संकल्प लिफाफा यहां एक नया शब्द है बच्चों लिफाफा जिसका अर्थ है कागज की वह चौकोर थेली जिसके भीतर चिथी या कागज पत्र रखकर भेजा जाता है अभी तो मोबाइल का यूग है हम सभी एक दूसरे से मोबाइल से जुड़े हुए है लेकिन पहले के जमाने में पत्र चिथी या फिर लिफाफे लिखने का आनंधी कुछ और था लिफाफे का एक और अर्थ भी कह सकते है जैसे कि अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो मैं बता दूं कि राखी के त्योहार में दूर रहती हुई बेहन अपने भाई को जब मिलने नहीं जा सकती तब वो क्या करती है लिफाफे की अंदर राखी रखती है और अब आपको समझ में आ गया होगा कि लिफाफा क्या है तो ऐसे ही लिफाफे एक दूसरे को बेजा करते थे यहां इकाई में भी हमने देखा कि पीता के नाम बहुत सारे लिफाफे आते थे इसी वजह से डॉक्टर विक्रम सारा भाई को भी यह मन हुआ कि चलो मेरे नाम प पता लिखकर लिफाफे भेजने लगे इसके अलावा एक शब्द है धेरो धेरो यानि बहुत ज्यादा और एक शब्द है अधिक हम तीनों शब्द का प्रयोग कर सकते हैं धेरो जब डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने अपना नाम और पता लिखकर लिफाफे बेजना शु इसका अर्थ है सुसज्जित इसका अगर हम पक्य प्रयोग करें जैसे कि भारत सरकार ने एक प्रयोग शाला बनाई थी और वह उपकरणों से लेस थी वैसे ही ये भी कह सकते हैं कि जब सीमा पर या सरहद पर सैनिक लढ़ने जाता है तब वह हथियारों से लेस होता है हथि बच्चों हमने देखा कि विज्ञान के बहुत ही अनुसंधान है यानि कि विज्ञान में बहुत ही आविश्कार खोज जो हुई है उनहीं की वज़ा से हम अपना जीवन बहुत ही सुन्दर बना चुके हैं और आगे भी हम और नए अनुसंधान करते रहेंगे और एक शब्द है उपाधी यानि प्रतिष्ठा सुचक पद या खिताब जब भी कोई अच्छा कार्य करते है तब हमें कोई अच्छा सा खिताब मिलता है उपाधी से नवाजा जाता है जिस तरह डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने अपने जीवन की दर्मया विज्ञान के क शित्र में बहुत से उम्दाकार्य किये और इसी वज़े से उन्हें पद्मभुशन की उपाधी मिली तो इस तरह से हम इसका वाक्य प्रयोग भी कर सकते हैं बच्चों अभ्यास और स्वाध्या के प्रश्ण आपको लिखने हैं एक प्रश्ण है आप बताईए उसका उत्त चिठ्थिया और उन्होंने चिठ्थिया लिखना सुरू कर दिया तो आप क्या सोचते हैं विक्रम सारा भाई के नाम पर इतनी चिठ्थिया तो आने लगी लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों सोचा कि चलो मैं भी अपनी चिठ्थिया लिखता हूं क्योंकि उनके मन में अपनी ल करतब दिखाते थे अपनी कला बाजीयों का प्रदर्शन करते थे तो बच्चों आप को को ऐसी कला बाजी या करतब आता है और आ हाँ मैंने भी कई बार देखा है कि विद्ध्यारती कभी कभी प्राणि या पंची की आवाज की नकल करते हैं ये भी तो एक कलाबाजी ही है और ऐसे विभीन करतब करते हैं कि हमें मज़ा आ जाए और बताईए आप और कौन से करतब कर सकते हैं जी हां कोई अच्छे से सुन्दर चित्र बना सकता है कोई एक पात्रिय अभी नहीं कर सकता है अरे वाह बहुत अच्छे तो आपको अप कौन-कौन से कर्तब या कलाबाजी में माहिर है आशा रखती हूँ कि आपको इकाई में अच्छे से समझा गया होगा डॉक्टर विक्रम सारा भाई को आपने अच्छे से जाना होगा, समझा होगा नमस्ते